सरकार ने जिस नई pension scheme यानि UPS का एलान किया है वो UPS आखिर मौझूदा NPS से कैसे अलग है 2004 से पहले वाले old pension scheme से कैसे अलग है इसके तुलना आपको करके दिखाते हैं सबसे पहले बात करते हैं वो है आपको pension की guarantee की UPS यानि Unified pension scheme जिसका सरकार ने अभी एलान किया है उसके थायत कम से कम 50% pension की guarantee दी गई है लेकिन ये 50% क्या होगा आप retire होने से पहले पिछले 12 महिने में जितना आपको salary मिली है उस salary के basic salary का उसत निकाला जाएगा और उसका 50% लिया जाएगा लेकिन शर्ती है कि 25 साल की नोकली कम से गम होनी चाहिए NPS में ऐसी कोई guarantee थी ही नहीं अब OPS, OPS में क्या था मामला अलग था OPS में आपको pension जो मिलता था वो basic और DA का दूनों मिला करके यानि जिस दिन आप retire कर रहे हैं उसके पिछले महिने में अपने जितनी भी सेली पाई हो basic और DA मिला करके तो उसका 50% आपको pension मिलता लेकिन यह 50% मिनम नहीं होता ना तो maximum होता 50% fix होता ध्यान देजिए UPS में minimum 50% की बात की गई है दूसरा UPS में जहां कम सकम 25 साल की नोकली की बात की गई है UPS में वहां कम सकम 20 साल की नोकली की बात की गई है चले दूसरा अंतर देखते हैं आपको वह कंट्रिबूशन को लेकर यह काफी विवादा सब्द मुद्दा रहा है तो UPS and Unified pension scheme के थहत सरकार ने अपना contribution बढ़ा करके जो पहले 14-15 परसेंट था NPS में बढ़ा करके सारे 18 परसेंट कर दिया करमचारी के सरकार को समिक्षा करेगी क्या contribution सरकार को बढ़ाना है कि नहीं बढ़ाना घटाने की बात तो नहीं होगी ना तो करमचारी contribution करण बढ़ाने पर विचार किया जाएगा OPS में कोई contribution employee देता ही नहीं था सिर्फ सरकार को contribution देना पड़ता था अब आईए minimum pension UPS के तहत कम से कम 10 जार minimum pension की गारेंटी थी OPS के तहत 9000 की तहीं यूपेस के तहत कम से कम 10 साल की नौकरी की जरूरत है यूपेस के लिए एंपेस में ऐसा कोई प्रावधान था ही नहीं अब आईए वह फैमिली पेंशन धारक की अगर मृत्ति हो जाती है तो उस पर आश्रित कोई होते हैं तो उनको दूदी पेंशन मिलता है तो इसमें ऑफेंशन सकिम की प्रावधान कर दिया गया है आखरी पेंशन का 60परसेंट मिलेगा इन पियसमें ऑन प्रावधान जोड़ा गया वह ईक्वट है आपको एक मॊसर राकम जी हां जब कोई रिटायर करता है सरकारी कमचारी तो उसको एक मुस्त रकम मिलती है और रकम कितनी मिलेगी वह NPS के तहर तो कुछ प्रावधान था ही ने लेकिन UPS के तथ प्रावधान किया गया वह है कि आपकी जो मासिक सेलरी होगी हर 6 मैने की नौकरी के अधार पर हर 6 मैन का 100 परसेंट आपको मिल जाएगा रिटायर्मेंट करते ही मैं पूरा कंट्रिप्शन आपको वापस कर दिया जाएगा ब्यास समित और ग्रेश्यूटी पर कोई असर नहीं पड़ेगा आप चाहें तो 40 परसेंट तक पेंशन ले सकते हैं यह भी खासियत थी तो OPS के तहत ए अब नए सकी में सरकार ने इसको वापस से जोड़ दिया अब चलिए अब है दूसरा मुद्दा आपको है खास्तों से वियारेस को ले करके बहुत सारे लोग वियारस में 60 साल की उम्रे में पेंशन मिलेगा वियारस ले लिजिए लेकिन जैसे आपके उम्रे साथ साल की अब आये कि उपियस लागू किन पर होगा बहुत सारे लोग स्वाल पूछ रहे हैं कि हम क्या हम पर लागू हो तो बता दूं कि राज सरकार को जो कमशारी हैं उन पर लागू होगा बशरते की उनकी सरकार ये फैसाल लेती है तो सरकारी बैंक सरकारी कंपनियों पर नहीं होगा बिल्कुल साफ साफ सुन लिजे और एक और बात जो नई स्कीम उसके कुछ खासियत है यह एक अप्रेल 2025 से लाग होगी जो लोग NPS को चुन चुके हैं वो भी चाहे तो नई स्कीम में शामिल हो सकते हैं जो लोग NPS के पेश जो आपको सुल्जा दिया है मैंने मुझे लगता है कि अब कोई कंफुजन नहीं रहाएगा